गुड मॉर्निंग, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy studios channel पे, which is a part of Unacademy. तो एक बार फिर से आप लोगों से सुबह सात बजे मुलाकात हो रही है। जैसे कि हर दिन आप लोगों से मुलाकात होती है तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं हो गई है। बट हाँ, सेशन को शुरू करने से पहले जैसे कि आप सबको पता है कि सबसे पहला जो काम करना होता है वो क्या है, आपको लिंक को कॉपी करके एक बार से शेयर करना होता है। तो गुड मॉर्निंग टू ऑल, जितने लोग आ चुके हैं very good morning to them, और जितने अभी नहीं आए हैं, जिनकी अभी नींद भी नहीं खुल रही है, तो very good morning to them also, ताकि वो लोग भी आ जाए। चलिए अच्छा, करेंगे यहाँ पे हम लोग सेशन की शुरुआत, लेकिन उससे पहले ज़रा बात कर लेते हैं कुछ। आपके सामने पूरा का पूरा यूट्यूब का शेड्यूल आपको नजर आ ही रहा है, लेकिन आपको एक चीज़ बता दें, सुबह सात बजे तो मेन आप लोगों का करंट अफेयर का सेशन रहता ही है, है ना। Good morning Vinay, Shubham, Manas, Prajna, Gaurav, Rohit, Sanjeet, Pramod, Kanha, Ashish, Praful, Krishna, Radhika, Robin, good morning to all guys. अच्छा, जल्दी से एक बार से लिंक को कॉपी करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो। Jyoti good morning, Nishi good morning. चलिए एक बार हम भी शेयर कर दें, क्योंकि आप जानते हैं आधे लोगों का इंतजार होता है, मैम भेजेंगी तब आएंगे, उससे पहले ना आएंगे, तो मैंने भी इसको एक बार से शेयर कर दिया है। चलिए अच्छा, अब देखो, आपको ये चीज़ यहाँ पर बता दें कि आपका सुपर फ्राइडे कल है ना, कल सुपर फ्राइडे को आपको हंड्रेड क्वेश्चंस मिलने वाले हैं करंट अफेयर्स के, जनवरी से लेके जून के बीच में, जिसमें आपको कोई ऑप्शन नहीं मिलने वाला है और आपका वो टेस्ट होने वाला है। कितने बजे होगा? सुबह ग्यारह बजे रहेगा वो सेशन, ठीक है। तो उसको अटेंड करना मत भूलिएगा। क्लास का लिंक, बाकी चीज़ें हम आपको सारी की सारी शेयर कर देंगे। गुड मॉर्निंग, हम समझ रहे हैं कि आज तुम लोग का गुड मॉर्निंग इतनी शिद्दत से क्यों हो रहा है। I know, वो जो कल चेंजेस हुए हैं ना, उसको लेके इतनी शिद्दत से गुड मॉर्निंग हो रहा होगा। चलिए अच्छा, शुरुआत करते हैं यहाँ पे सेशन की। आज की क्लास में क्या क्या रहेगा, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो हमें कवर करनी है, क्योंकि आप भी ये चीज़ जानते हैं कि सुबह तक की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती हैं वो सारी की सारी हम लोग कवर करते हैं इस पर्टिकुलर सेशन में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ आपको बता दें कि जो अभी आपने देखा कि कल चेंजेस हुए हैं, राइट, कल कुछ चेंजेस हुए ना, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। बट उसके बेसिस पे शाम को पौने छः बजे, शाम को पौने छः बजे जो आपका बर्निंग इशू होता है ना मेन वाईफाई चैनल पे, उसमें हम लोग क्वेश्चन के हिसाब से इन सारी चीज़ों को भी डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि आप लोगों के जहन में बहुत सारे सवाल उठ रहे होंगे, कैसे होगा, ऐसे कैसे, ये वो फलाना धमाका, I know, तो ये सब हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, अब देखो, सबसे पहली चीज़ न्यूज़पेपर हेडलाइंस होंगी, जैसे कि आपको मालूम ही है। फिर होगा आपका एमसीक्यू का पार्ट, और एमसीक्यू के बाद में हम लोग यहीं पर देखेंगे कि जो पुरानी वाली न्यूज़ है उसको भी यहाँ पर रिलेट करके चलेंगे। फिर होगा आपका वन लाइनर का सेक्शन, उसके बाद आपका स्टेट रहेगा, एक स्टेट हम लोग दो दिन पढ़ते हैं, और लास्ट में होगी आपकी कंट्री। कंट्री के पार्ट पे आज भी मैंने यहाँ पे नेपाल को इंक्लूड किया है और इसके बेसिस पे और नए क्वेश्चंस बनाए हैं ताकि आप लोग उसको यहाँ पर आंसर कर पाओ। ऑल कूल भैया, सब आ गए?
Vikas, Abhay, Bhupendra, Chintu, Zahida, Pramod, Anand, Prabink, good morning. चलिए अच्छा, Tapas, Aditya, Anand, Shivangi, good morning guys, good morning. चलिए अच्छा, अब यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले और इंपॉर्टेंट चीज़ की, वो क्या है, थॉट ऑफ द डे। क्योंकि इसके बिना तो चीज़ें अधूरी अधूरी सी होती हैं और आप जानते हैं कि जब तक ये थॉट ना आए तब तक हम लोग का दिन भी शुरू नहीं होता। सब्र रखो, हर चीज़ आसान होने से पहले मुश्किल लगती है। देखिए क्या होता है आजकल जब हम लोग दो बजे टेस्ट देते हैं ना, अच्छा हाँ एक चीज़ तो बताना भूल ही गए, गुड मॉर्निंग तन्मय, चांद, मसूर, मंसूरी, दीपक, चिंटू। अच्छा देखो एक चीज़ तो बताना भूल ही गए। अच्छा वो एक चीज़ क्या थी मैम जो आप भूल गई हैं वो भी बता दीजिए। वो ये थी कि अभी तक तो क्या हो रहा था, एसएससी वाले, रेलवे वाले यही परेशान होते थे, जीएस पढ़ पढ़ के, जीके पढ़ पढ़ के। अब बेचारे जो बैंकिंग वाले स्टूडेंट हैं अब उनको भी ये चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। I hope कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी ऐसा क्यों हुआ है। अभी हम आगे आपको इसके बारे में बता भी देंगे। तो क्या चीज़ें हैं, क्या क्या चेंजेस हुए हैं, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस पर्टिकुलर सेशन में। अच्छा देखिए, <clears throat> लाइफ में हर एक जो चीज़ होती है ना, जब तक वो हमें मिल नहीं जाती तब तक हमें बहुत टफ लगती है। अब अगर मैं अभी आप लोगों से कोई भी सवाल पूछती हूँ तो आप लोग फटाक से चुटकियों में आंसर कर देते हो। क्यों? क्योंकि आपने वो चीज़ पढ़ी है, आपने उस चीज़ को रिवाइज किया है, आपके दिमाग में वो चीज़ है, बैक ऑफ द माइंड आपकी पूरी स्टोरी आ जाती है। लेकिन सपोज करो अगर आपने उसके बारे में कभी सुना ही नहीं है, आपको उसका ए बी सी डी नहीं पता, तो क्या आप उसको आंसर कर पाओगे? कभी नहीं आंसर कर पाओगे। तो ये थॉट आपको यही सिखा रहा है कि हर एक चीज़ के लिए पेशेंस रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि जितनी भी चीज़ें हम सीखते हैं उन चीज़ों के साथ में पूरी लाइफ भर चलना होता है हमको, चाहे वो अच्छी हो चाहे वो बुरी हो, हर एक चीज़ से हमें एक लेसन मिलता है, वही लेसन हमें यहाँ पे लाइफ टाइम अचीवमेंट देके जाता है। तो ये बस ध्यान रखिएगा कि हर एक चीज़ के लिए पेशेंस रखो, जो भी चीज़ें आप याद करते हो उसे रिवाइज करो, चीज़ें अपने आप आपको आसान लगने लगेंगी, कुछ भी टफ नहीं होगा। आप ये चीज़ जानते भी हैं यहाँ पर कि जब भी मैं आपको ऐसी चीज़ें बताती हूँ, टफ से टफ क्वेश्चन भी होता है। अब तो तुम लोग यार उसको भी आंसर कर लेते हो। अब तो हम सोच रहे हैं कि कल से यूपीएससी के क्वेश्चंस होमवर्क में दिया करेंगे, कम से कम कुछ तो ऐसा हो जहां पे तुम लोग कहो हाँ मैम अब आप बताइए, हर चीज़ तो तुम ही लोग बता देते हो। ठीक है, चलिए अच्छा, तो शुरुआत करेंगे यहाँ पे सेशन की। सोनी, मोहम्मद, नरेंद्र, हरिओम, हितेश, जिंगपिंग, सुषमा, खुशबू, दोरी, Mayuri, Satyam, Yash, Mandy, Jageshwar, Abhay, Akash, good morning to all, good morning guys. अच्छा अब देखो यहाँ पे सबसे पहली चीज, ये कोर्स, अभी तक ये जो कोर्स था वो एसएससी वालों के लिए ज़रूरी था, रेलवे वालों के लिए, डीआरडीओ वालों के लिए, या फिर आपके एनडीए, सीडीएस या फिर स्टेट पीसीएस के लिए। भैया अब जितने बैंकिंग वाले हो ये कोर्स आपके लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इतने लोगों के लिए है। क्यों इंपॉर्टेंट हो गया हम अभी आपको बता देंगे। गाइज ये जो बैच है ये आज से शुरू होने जा रहा है, आज इसमें इंट्रोडक्शन का क्लास होगा। तो आप में से अभी जितने लोग ऐसे हैं जो अभी भी वेट कर रहे हो कि हाँ हम इस बैच को ज्वाइन करेंगे, तो आप आज भी इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि आज इंट्रोडक्शन है। आज भी ज्वाइन करोगे तो कुछ छूटेगा नहीं, क्योंकि इंट्रोडक्शन में सिर्फ हम आपको बताने वाले हैं कि क्या हमारी पूरी स्ट्रैटेजी रहेगी इस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए। ये ध्यान रखिएगा, सिर्फ ये एक सब्जेक्ट नहीं है जिसके लिए आपको इतना अमाउंट देना है, नो, इसमें आपको polity, geography, history, science, economics और साथ में मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग, ये सारे के सारे क्लासेस भी मिल जाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज़, कल एक महाशय हमसे पूछे, मैम ये बता दीजिए कि ये जो क्लासेस होंगे इसमें पीडीएफ मिलेगी। अरे यार, तुम लोग का पीडीएफ का रोना कब खत्म होगा? जी हाँ, इसमें आपको पीडीएफ भी मिलेगी और बाकी जैसे आप लोग क्वेरीज करते हो ना, आपको लाइव क्लास में ही आपके जो डाउट्स होंगे उसका सोल्यूशन भी मिलेगा। हर तीन चार क्लासेस के बाद आपको एमसीक्यूज भी मिलेंगे, सारी चीज़ें होंगी इस पर्टिकुलर बैच में। तो अभी भी आपके पास टाइम है, आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो पूरा कंप्लीट जीएस जीके के लिए। हाँ, एक चीज़ और, जो दोपहर में आपका स्टैटिक क्विज चलता है स्टेट वाला, गाइज वो भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट हो गया है। रीज़न क्या है? रीज़न आप भी जानते हैं, क्योंकि अब तो ज़रूरी है पढ़ना, कुछ नहीं हो सकता। तो आपके जो स्पेशल क्लासेस हैं, दो बजे वाला क्लास सबके लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे एसएससी हो चाहे बैंकिंग। इसके बाद आपका छः बज के दस मिनट पे जो दूसरा क्लास होता है, चाहे एसएससी हो चाहे बैंकिंग, अब आपको पढ़ना ही पड़ेगा। चलिए अच्छा, आते हैं होमवर्क क्वेश्चन पे। कल मैंने आपको दो सवाल दिए थे। पहला सवाल देखो, <clears throat> मोदी या फिर PM Modi delivered his dash consecutive Independence Day speech on fifteenth of August. सवाल में पूछा जा रहा है कि अगर हम, अरे डर किस बात का लगने लगा है भैया, कोई डर की बात नहीं है, अभी सुन तो लो मेरी बात तो सुनो, कुछ नहीं हुआ है, कुछ बदला नहीं है। देखो जो एसएससी वाले हैं उनके लिए तो कुछ नहीं बदला, प्रॉब्लम यहाँ पे थोड़ी सी बैंकिंग वालों को हो सकती है, क्योंकि उनको अब वो चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी जो यहाँ पे एसएससी वालों को पढ़नी पड़ती हैं, क्योंकि एसएससी वाले तो ऑलरेडी स्टैटिक पढ़ते ही पढ़ते हैं, है ना। अब थोड़ा सा उनको लेवल अपना अप करना पड़ेगा, दैट्स इट. अभी बताते हैं। देखो सवाल में पूछा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी जी ने इस बार का जो झंडारोहण किया था, यानी कि जो फ्लैग होस्टिंग करी थी, वो कौन से नंबर की थी? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे सेवन नंबर। और ऐसा यहाँ पे पहली बार हुआ था कि कोई नॉन कांग्रेस पार्टी से ऐसा पर्सन था जिसने ये काम या फिर ये जो मुकाम है वो हासिल किया, ठीक है। अच्छा, अब जब हम नरेंद्र मोदी जी की बात करते हैं तो मैंने आपको बताया हुआ है कि इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो क्या है, वाराणसी है। और कल ही मैंने आपको एक वर्ड बताया था, वो क्या था, कुछ याद आया? मैंने आपको कल बताया था मंदोदिया, मंदोदिया नाम का जो रेलवे स्टेशन है कहाँ पर, वाराणसी के अंदर, इसका नाम बदल के अब नया नाम क्या रखा जाएगा, बनारस रखा जाएगा। ये मैंने आपको कल ही बताया था। ये कहाँ पर है, कौन सा स्टेट में होगा, यूपी के अंदर। तो यूपी के सीएम कौन हो जाएंगे, योगी आदित्यनाथ जी। गवर्नर कौन होंगी, आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट पॉइंट आपको यूपी से याद रखना है कि यूपी के अंदर अगर आप देखोगे तो आपको दुधवा नेशनल पार्क मिलेगा और ये एक ऐसा स्टेट है जहां पे आपको सबसे ज्यादा लोकसभा सीट और सबसे ज्यादा राज्यसभा सीट देखने को मिलती हैं। अगर हम इसकी विधानसभा की बात करें तो उसमें भी आपको सबसे ज्यादा सीट्स देखने को मिलती हैं, 403 प्लस 1 का रेशियो रहता है। ये 1 कौन है, 1 हो जाएगा यहाँ पर एंग्लो इंडियन, ठीक है। अच्छा, और क्या पॉइंट्स हैं, जब भी हम यूपी की बात कर रहे हैं तो पॉपुलेशन के हिसाब से अगर देखा जाए आबादी के हिसाब से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला जो स्टेट है वो यूपी है, बट सबसे ज़्यादा डेंसिटी के हिसाब से अगर पॉपुलेशन को कैलकुलेट किया जाए, मतलब एक पर्टिकुलर एरिया में पॉपुलेशन कितनी है, अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसके हिसाब से कौन सा हो जाएगा, बिहार। अगर एरिया वाइज आपसे स्टेट पूछा जाएगा तो क्या हो जाएगा, राजस्थान। भैया बैंकिंग वालों छोड़ मत देना, पता चला सोचो अरे मैम ये तो पढ़ा रही है एसएससी और रेलवे वालों के काम आएगा ना, अब ये ऐसा ना होने वाला, पढ़ना आपको सारी न्यूज़ पड़ेगी, ठीक है। अच्छा आगे देखो, दूसरा सवाल मेरा आपसे था, क्वेश्चन में पूछा था ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी, है ना, इसमें पूछा गया था कि कितना टोटल अमाउंट दिया गया है। अमाउंट के बारे में हम अभी बात करेंगे, लेकिन इससे पहले जरा ऑप्टिकल फाइबर के बारे में बात कर लें। अभी कुछ टाइम पहले हुआ था कि गूगल ने बोला था कि हम क्या करेंगे, जो अर्थक्वेक आता है, अर्थक्वेक के बारे में हमें पता नहीं चल पाता ना कि अर्थक्वेक कितनी देरी में आएगा, कब आएगा, इसकी हमें इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती। तो गूगल ने कहा कि क्यों ना हम ऐसा करें यहाँ पर कि जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं, है ना, जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं उनके नीचे नीचे ओशन में क्या कर दें, ऑप्टिकल फाइबर जो है वो बिछा दें, उससे कनेक्टिविटी हो जाएगी और हमें पता चलना शुरू हो जाएगा। बट अब यहाँ पे पॉइंट क्या आया है, पॉइंट ये आया है, वो तो बात की बात है, इंडिया में क्या हुआ मैम, इंडिया में पोर्ट ब्लेयर को चेन्नई के साथ में जोड़ा गया है ताकि फोर जी कनेक्टिविटी, ई गवर्नेंस, इन सबको और भी ज़्यादा बेहतर किया जा सके। इसमें यह भी बोला जा रहा है कि आने वाला जो टाइम है, आने वाले जो वन थाउजेंड डेज हैं, उसमें ये भी पूरी कोशिश करी जाएगी कि जितने भी गांव वगैरह हैं, जितने भी पिछड़े गांव वगैरह हैं, उन सबको भी आपस में जोड़ा जाएगा, ठीक है। तो ये थी न्यूज़ जो मैंने आप लोगों से कल सवाल पूछा हुआ था। आप देख भी सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों ने इसको आंसर भी किया है। अमाउंट अप्रॉक्स अगर आप देखोगे तो सिक्स थाउजेंड करोड़ रुपीस के अप्रॉक्स में यहाँ पे अमाउंट जो है वो एलोकेट किया गया है। याद रखना इंपॉर्टेंट बनेगा, एग्जाम में सवाल आपसे पूछा जा सकता है। अलग अलग हिसाब से यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है तो अमाउंट नहीं आएगा, बट हाँ आपसे ये पूछा जा सकता है कि किसको कहाँ से कनेक्टिविटी प्रोवाइड करी गई है, तो this is the important point. लो भैया आ गया तुम लोग का फेवरेट। अरे चलो चलो सुनो, यहाँ पर सबसे पहली और इंपॉर्टेंट न्यूज। अच्छा पहले एक दो न्यूज और है, पहले हम उसको बता देते हैं, फिर आते हैं इस वाली न्यूज पे। देखिए आपको मालूम है सुशांत राजपूत केस, इसको देखो मैंने अलग से कुछ कवर नहीं किया था क्योंकि इसमें कुछ खास ऐसा था नहीं जो हमारे एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट हो। सुशांत राजपूत का जो केस है अब वो सीबीआई के अंडर में आ गया है, तो देखते हैं यहाँ से हमारे मतलब का अगर कुछ निकल के आएगा जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो वो हम पढ़ लेंगे, बट ओवरऑल अभी तक इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो हमारे एग्जाम में पूछा जाए। दूसरा देखिए पीएम केयर फंड, मैंने इसके बारे में आपको हजारों बार पढ़ाया हुआ है कि ये जो फंड का पैसा है, इस फंड में जितना भी पैसा आया था यहाँ पे लोगों ने आवाज़ उठाई थी कि इसको भी आरटीआई के अंदर होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे बोला गया था कि नहीं भैया कोई ज़रूरत नहीं है इसको आरटीआई के अंदर लाने की, ऐसा सरकार के द्वारा कहा गया। फिर सरकार ने क्या किया, सरकार ने कहा कि दिल्ली की एक प्राइवेट एजेंसी है जिसका नाम है क्या, सार्स, हम इनसे कह देते हैं कि आप भैया एक काम कर लो कि ये जो पीएम केयर फंड है इसके अंदर जितना भी पैसा जमा हुआ है उसके ऊपर एक ऑडिट कर लो।
इन्होंने बोला चलो ठीक है, अब आपने कहा है तो हम कैसे इसको मना कर देंगे, तैयार हो गए। अब कल देखो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा। कल सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया कि पीएम केयर फंड जो है इसको ऑडिट करने की जरूरत ही नहीं है। मतलब भैया अजीब और गरीब यहाँ पे चीजें हो रही हैं हमारे देश के अंदर। खैर यहाँ से भी आपको मालूम है कि क्या क्या सवाल पूछे जाएंगे। आरटीआई पूछ लिया तो 2005 बता देना, आर्टिकल पूछ लिया तो 19 और 21 बता देना, सुप्रीम कोर्ट पूछा जाएगा तो 1 2 4 बता दीजिएगा। सार्स जो है ये आपकी एक प्राइवेट कंपनी है, कहाँ की, दिल्ली की। इतना ही आपको याद रखना है। अच्छा एक चीज़ और, पीएम केयर फंड जो है ये इंडिया के कौन से फंड में रखा जाएगा, तो आपको मालूम होना चाहिए भारत के अंदर दो तरीके के फंड होते हैं। एक होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, एक होता है कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया। जो कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया होता है इसको हम इमरजेंसी फंड के नाम से भी जानते हैं, यानी कि इसमें से जब पैसा निकाला जाता है तो वो आपातकाल के समय पर निकाला जाता है। तो ये जो पीएम केयर फंड है किसमें जाएगा, कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया के अंदर, और आर्टिकल क्या है इसके लिए 267। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको बस याद रखने हैं, इससे ज्यादा आपको भागने की जरूरत नहीं। भैया बैंकिंग वालों याद करते जाना आर्टिकल। और देखो गुड मॉर्निंग हो रहा है, good morning Gautam, okay, Taruna good morning, good morning guys, Jageshwar, Ashish, Anisha, Radhika, Jajita good morning, Kirti good morning. चलिए अच्छा, अब देखो यहाँ पे हम बात करते हैं इस पर्टिकुलर न्यूज के बारे में। देखिए क्या है, बताया जाए, मतलब मेरे को तो यहाँ पे बताने में भी लग रहा है कि अब तुम लोग कितना कितना क्या क्या पढ़ोगे यार। चलो अब पढ़ना तो पड़ेगी, क्या कर सकते हैं, नो ऑप्शन लेफ्ट। देखिए क्या होता है, एसएससी के जो एग्जाम का पैटर्न था इसमें कुछ नहीं बदला, रेलवे के एग्जाम के पैटर्न में कुछ नहीं बदला, बैंकिंग के एग्जाम के पैटर्न में कुछ नहीं बदला। तो फिर बदला क्या? देखिए इंडिया के अंदर 20 से भी ज़्यादा एजेंसीज हैं जो यहाँ पे इन सारे एग्जाम को कंडक्ट कराती हैं, ठीक है। जैसे कि आपने बैंकिंग के लिए सुना होगा आईबीपीएस है, है ना, ये कराती है ना बैंकिंग के एग्जाम। तो अब यहाँ पे क्या बोला गया है कि इन अलग अलग एग्जाम को जो अलग अलग एजेंसी पहले कंडक्ट कराती थी, इन सबको खत्म करके अब यहाँ पर एक नई एजेंसी बना दी गई है जिसका नाम क्या रखा गया है, सीईटी। ये क्या है, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट। जरा ध्यान से सुनिएगा कि इनकी कहानी क्या है। अगर हम ओवरऑल देखें अपने इंडिया के अंदर तो ओवरऑल हर साल आपको करीबन इतनी लाख वैकेंसीज देखने को मिलेंगी, ऐसा सरकार के द्वारा कहा गया। तो सुनते जाना अभी यहाँ पर, बाद में अपने यहाँ पे जो प्रतिक्रिया है ना, मतलब वो अपने जो थॉट्स है वो बाद में बताना, पहले सुन लो। यहाँ पे सरकार के द्वारा कहा गया है कि इतनी जो वैकेंसीज हैं आपको हर साल देखने को मिलेंगी और इन वैकेंसीज के लिए जो फॉर्म फिल किए जाते हैं अगर हम उसकी संख्या देखें तो वो करीबन इतने होते हैं। अब इन फॉर्म को फिल करते करते आधे तो यहाँ पे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो फॉर्म फिल करते ही करते थक जाते हैं, क्योंकि अलग अलग एजेंसीज हैं, कोई कहीं पे है कोई कहीं पर है, यानी कि उसकी अलग अलग प्लेसेस भी हैं। अब अलग प्लेसेस हैं यहाँ पर तो अलग अलग एग्जाम सेंटर भी होगा, ये तो हो गई ना, और अलग एग्जाम सेंटर होगा तो एक्स्ट्रा पैसा भी देना पड़ेगा। तो अब क्या बोला गया है कि ये जो यहाँ पे जॉब्स निकलेंगी इन सब के लिए एक कॉमन यहाँ पर टेस्ट कराया जाएगा जिसका नाम क्या है, सीईटी। यानी कि सिर्फ एग्जाम को कंडक्ट कराने वाली जो एजेंसी है उसको खत्म किया गया है, बाकी यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं। पहली चीज तो ये। दूसरा पॉइंट, अब आप ये सोचेंगे कि मैम तो फिर टीयर 1, टीयर 2, टीयर 3 इनका क्या होगा? तो ये बेटा एज इट इज रहेंगे, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, ये एज इट इज रहेंगे। कोई भी देखो ये चीज ध्यान से सुनिएगा, ये जो यहाँ पे कॉमन टेस्ट कराया जाएगा ये प्रीलिम्स के लिए होगा। प्रीलिम्स का मतलब हो गया जो आपका टीयर 1 होता है ना, उसके लिए यहाँ पर एक कॉमन बॉडी बनाई गई है जिसका नाम है सीईटी। लेकिन यहाँ पर ये बोला गया कि अगर कोई भी ऐसी एजेंसी है, प्लीज ध्यान से सुन लीजिएगा इस पॉइंट को, इंपॉर्टेंट है, अगर कोई भी ऐसी एजेंसी है जो टीयर 2 या फिर टीयर 3 के लिए एग्जाम कंडक्ट कराना चाहती है तो वो एग्जाम कंडक्ट करा सकती है। मतलब सिर्फ टीयर 1 के लिए यहाँ पे क्या किया है, एक कॉमन एजेंसी बनाई है, बाकी यहाँ पे जो प्रोसेस जैसे चलता था वो वैसे ही चलेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं किए गए। अच्छा, अब इससे प्रॉफिट क्या होगा? देखो इससे कुछ प्रॉफिट्स हैं, माना जाए तो इससे कुछ प्रॉफिट्स हैं। पहली चीज, आपको 10 जगह पे भाग के फॉर्म नहीं भरना पड़ेगा, आपको अलग अलग जगह पे पैसे नहीं देने पड़ेंगे, आपको अलग अलग यहाँ पे धूप में मरना नहीं पड़ेगा कि वहाँ एग्जाम सेंटर के बाहर खड़े हुए हैं। अब आपको एक ही जगह पे सारे एग्जाम देने हैं, ठीक है। अच्छा, और क्या हुआ, एक और अच्छी चीज हुई है, वो ये है, अब आपको जो अभी तक क्या होता था, जो एग्जामिनेशन पेपर होता था या तो हिंदी या तो इंग्लिश, इसी लैंग्वेजेस में होता था ना। अब क्या होगा कि ये जो पेपर है टोटल 12 भाषाओं में आपको देखने को मिलेगा, टोटल 12 लैंग्वेजेस होंगी। और अभी ऐसा आगे अनुमान लगाया जा रहा है कि इन फ्यूचर हमारे यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन में जो 8th schedule है, जो 8वीं अनुसूची है, जिसके अंदर 22 भाषाएं दी गई हैं, हो सकता है आने वाले समय में ये जो 12 लैंग्वेजेस हैं ये किसमें हो जाएंगी, 22 लैंग्वेजेस में कन्वर्ट हो जाएगी। 12 लैंग्वेजेस, आई होप आप समझ गए होंगे कि जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं अब उनका प्रयोग भी इसके अंदर किया जाएगा। यहाँ तक समझ में आ गया? इंग्लिश भी पढ़नी पड़ेगी रजत भाई, आप पढ़ना तो पड़ेगा, अब क्या कर सकते बताओ, इसमें कुछ नहीं किया जा सकता। अच्छा, अब देखो ये तो बात हुई कि कौन सा एग्जाम यहाँ पर होगा, तो कॉमन एक एग्जाम होगा। अब इसमें बनाया क्या गया है, इसमें नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, मैंने अभी आपको बोला ना कि 20 से ज़्यादा यहाँ पे एजेंसीज थी जो अलग अलग एग्जाम को कंडक्ट कराती थी। अब इन सबको खत्म करके क्या बना दिया गया है, राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी, जिसे हम यहाँ पे नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के नाम से जानेंगे। यही सारा काम करेगी, यही सारी की सारी देखभाल करेगी कि पेपर है कैसे हो रहा है कैसे नहीं हो रहा, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और अब आपके दिमाग में आ रहा होगा तो मैम एक शुरू कब से होगा, तो 2021 से ही शुरू होगा। एक साल में दो बार इसके जो एग्जाम है वो कंडक्ट कराए जाएंगे। सभी लोग इनको फिलअप कर सकते हो। सभी लोग में कौन आता है, जैसे कि देखो कुछ ऐसी वैकेंसीज होती हैं जो क्लास ट्वेल्थ के बाद आती हैं, कुछ ऐसी होती हैं जो क्लास टेंथ के बाद, कुछ ऐसी होती हैं जो ग्रेजुएशन लेवल के लिए। अब ये मत सोचना कि सबके लिए अगर एग्जाम एक हो गया है तो फिर इन सारे के सारे एग्जाम्स का, यानी कि क्लास ट्वेल्थ, क्लास टेंथ वाले और ग्रेजुएट वाले, क्या इन सब के लिए पेपर का जो स्टैंडर्ड होगा वो एक जैसा होगा? नहीं बेटा, पेपर का स्टैंडर्ड सबका अपने हिसाब से रहेगा, उसमें कुछ नहीं बदला है। सिर्फ यहाँ पे एजेंसीज को हटाया गया, उसके अलावा कोई भी चेंज नहीं हुआ है।
इसीलिए बोल रहे हैं बेटा ये जो बैचेस आ रहे हैं, जो स्पेशल क्लासेस होते हैं, अब वो बैंकिंग वालों को भी करने पड़ेंगे। तो भागने की कोशिश अब मत करना, क्योंकि अब गवर्नमेंट ने यहाँ पे चीज़ें चेंज कर दी हैं। अब क्या करूँ मैम, अब क्या होगा, रो दो। अच्छा बेटा, तीन एग्जाम्स यहाँ पे कंसिडर किए गए हैं। अभी मैंने आपको तीनों एग्जाम बता दिए हैं, एसएससी है, रेलवे है, बैंकिंग है। अभी ये प्रपोज किया गया है कि इन फ्यूचर बाकी भी जो एग्जाम्स हैं, जैसे कि आपके स्टेट लेवल के एग्जाम्स होते हैं या बाकी आपके लाइक यूपीएससी वाले एग्जाम्स होते हैं, अभी सोचा जा रहा है कि हो सकता है इनमें भी ये चेंजेस किए जाएं। अभी फिलहाल ये तीन एग्जाम्स हैं जिनको यहाँ पे इंक्लूड किया गया। समझ में आ गई बात? अब देखो, इससे जुड़े हुए बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में आ रहे होंगे। इन सब चीज़ों के लिए हम लोग आज शाम को पौने छः बजे एक बर्निंग इशू लेके आएंगे, जिसमें हर एक क्वेश्चन का आंसर वहां पर हम आपको देते जाएंगे, क्योंकि मुझे पता है तुम लोग के दिमाग में इस टाइम पे क्या क्या चीजें चल रही हैं। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और हाँ, एक और खास बात वो भी तो बता दें प्लीज, वो भी जान लो, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक खास बात और है कि अगर मान लो कि आपने एसएससी का जब पेपर दिया, टीयर वन का जब आपने एग्जाम दिया, तो उसमें जो मार्क्स आएंगे ना वो तीन सालों के लिए वैलिड होंगे। बहुत बड़ी ये बात है कि वो जो एग्जाम में आपको मार्क्स मिलेंगे वो तीन साल के लिए वैलिड रहेंगे, आपको बार बार यहाँ पे प्री नहीं देना पड़ेगा। ये एक नई चीज निकल के आई है, तो we will discuss, हम लोग इसको पूरा अच्छी तरीके से एक क्वेश्चन के फॉर्म में इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है? All cool, all cool lord. हाँ बिल्कुल, ये कैसे कैसे नाम तुम लोग रख लेते हो। आ, बिल्कुल बेटा, अब पढ़नी पड़ेगी, अब कुछ नहीं हो सकता। अब आप ये बिल्कुल मत सोचना कि इंग्लिश नहीं पढ़नी, अब तो आपको इंग्लिश भी पढ़नी पड़ेगी। देखो, जब बैंकिंग वालों को यहाँ पे जीएस पढ़नी पड़ेगी तो यार तुम लोग को थोड़ा तो यहाँ पे कष्ट करना पड़ेगा। तो this is a thing जो अभी हाल ही में यहाँ पे चेंजेस हुए हैं वो मैंने आपको बता दिए। यही कॉमन चेंजेस थे जिसके लिए आप लोग कल से परेशान थे। बट हाँ, अभी इसमें और क्या क्या चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा तो इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन हाँ इसका एक एक पॉइंट जो है वो हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है? चलिए अच्छा, अब आते हैं हम लोग यहाँ पर स्टार्ट होने जा रहा है, उसमें अलग से सर के बेटा आपका जो बैच स्टार्ट होने जा रहा है आज से, आप किसी भी सर का क्लास देख सकते हो, उसमें कोई पाबंदी नहीं है। मैथ्स में किसी को भी फॉलो कर लो, इंग्लिश में भी किसी को भी फॉलो कर लो, रीजनिंग में भी किसी को फॉलो कर लो, this is up to you, आप किसी का भी क्लास देख सकते हो, ठीक है? चलो अच्छा, पहले सवाल पे आते हैं। बड़ा मजा आया तुम लोगों को। नहीं, डिफेंस के लिए अभी ऐसा कुछ नहीं किया गया, नो नॉट फॉर डिफेंस, ठीक है? चलिए अच्छा, पहले सवाल पे आते हैं। धनवंतरी रथ, आपसे पूछा जा रहा है कि अभी हाल ही में जो धन्वंतरी रथ याम का एक जो कैंपेन शुरू किया गया है, जिसमें क्या बोला गया है कि आयुर्वेदा की जो फैसिलिटीज़ हैं अब वो यहाँ पे हर एक व्यक्ति के घर तक पहुंचाई जाएगी। ये जो हर एक व्यक्ति है, ये व्यक्ति कौन है और कहाँ पे इसको शुरू किया गया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसको स्टार्ट किया गया है नई दिल्ली के अंदर, नई दिल्ली में इसकी शुरुआत करी गई है। तो पहले ये न्यूज़ क्या है हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पर न्यूज़ क्या है, जब हम बोल रहे हैं यहाँ पे आयुर्वेदा, तो आयुर्वेदा से आपके दिमाग में क्या आना चाहिए? आयुष मिनिस्ट्री आनी चाहिए। और आयुष मिनिस्ट्री से आपके दिमाग में क्या आना चाहिए? श्रीपद नायक जी का नाम आना चाहिए। श्रीपद नायक जी की अगर कॉन्स्टिट्यूएंसी पूछी जाएगी तो नॉर्थ गोवा, गोवा इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी बनेगी। और आयुष का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा यहाँ पे? आयुर्वेदा। उसके बाद ये क्या हो जाएगा आपका? यूनानी। उसके बाद सॉरी यूनानी ये हो जाएगा, योगा हो गया, सिद्धा हो गया, होम्योपैथी। पांच चीजों को मिला के यहाँ पे आयुष के अंदर आप देखेंगे तो जितना भी ट्रेडिशनल टाइम पे हम लोगों का पहले अगर जो हमारे पूर्वज वगैरह थे तो आपने देखा होगा जड़ी बूटियों वगैरह का इस्तेमाल करते थे, है ना। यही जो जड़ी बूटियां वगैरह हैं इन्हीं को आज के मॉडर्न टाइम में हम आयुष मिनिस्ट्री के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब हुआ क्या, देखो इसमें यह बोला गया है कि जितने भी पुलिस ऑफिसर्स हैं कहाँ पर, दिल्ली पुलिस के अंदर, उनके घरों तक यहाँ पर आयुष का जो ट्रीटमेंट है वो पहुंचाया जाएगा, उनकी फैमिलीज को ये जो ट्रीटमेंट है ये दिया जाएगा। बट कंडीशन अप्लाइड, ये दिल्ली पुलिस की फैमिलीज के लिए अभी शुरू किया गया है। एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो अभी यहाँ पे एक्सपेरिमेंट के लिए शुरू किया गया है। अगर ये ज़्यादा इफेक्टिव होगा तो इसको हर एक जगह पर भी लागू किया जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक एमओयू साइन किया गया है किसके किसके बीच में, All India Institute of Ayurveda के साथ में दिल्ली पुलिस ने इसको साइन किया है, जिसका नाम क्या है? धन्वंतरी रथ। अच्छा, रथ लिखा है, रथ का मतलब होगा कि एक वैन होगी। रथ का मतलब क्या होगा? एक वैन होगी जो यहाँ पर हर एक व्यक्ति के घर के बाहर जाएगी। हर एक व्यक्ति कौन? जो कि दिल्ली पुलिस से जुड़ा हुआ है, उसके घर के पास जाके उसको क्या करेगा, प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट दिया जाएगा। अच्छा, अब ये जो रथ जाएगा, या फिर अगर हम आपसे ये पूछें, आ, मर्ज नहीं कह सकते हो यार, मर्ज शब्द अच्छा नहीं लग रहा है। अगर आपसे पूछा जाए कि जो धन्वंतरी रथ होगा इसमें क्या क्या चीज़ें होंगी, आयुष डॉक्टर होंगे, आपका जो पेंडेमिक अभी जो कोविड चल रहा है उसको टेस्ट करने के लिए किट होगी, साथ में यहाँ पे नर्सेज भी होंगी, पूरा का पूरा मेडिकल स्टाफ इसके अंदर होगा। बट ये जो इनिशिएटिव लिया गया ऐसा कुछ पहली बार नहीं है, ये इनिशिएटिव पहले भी लिया जा चुका है अहमदाबाद के अंदर। तो अगर सवाल बन जाए कि सबसे पहला ऐसा कौन सा प्लेस था जहां पे इसकी शुरुआत करी गई, तो आंसर अहमदाबाद मार्क करके आना, कुछ और नहीं, ठीक है। अच्छा, दूसरा देखो, अब दूसरे की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ ऑप्शंस लिखें, कुछ ऑप्शन के साथ तो खेलना बनता है ना, आप भी जानते हो अगर ऑप्शंस के साथ खेलेंगे नहीं तो मजा नहीं आएगा। तो जरा देखते हैं ऑप्शंस के साथ यहाँ पे क्या है। देखिए, कुछ टाइम पहले कोरोना जंग दिल्ली पुलिस के लिए लॉन्च किया गया था, जिसका नाम क्या था? आयु रक्षक। अब आयु रक्षा पूछा जाए तो भी ये कहाँ पे हुआ था? नई दिल्ली के अंदर ही लॉन्च किया गया था। ये भी किसके लिए था? दिल्ली पुलिस के लिए। अब एक ऑप्शन लिखा हुआ था उत्तराखंड, क्या था? उत्तराखंड। गाइज एक बार से सेशन को जरा लाइक और शेयर कर देना, ये चीज हम आपसे कहना भूल जाते हैं, ये काम आप खुद से कर लिया करो, ठीक है। अच्छा, अब सुनो, जब हम यहाँ पे उत्तराखंड की बात कर रहे हैं तो कल ही मैंने आपको बताया था कि फ्लाइंग स्क्वायरल की एक स्पीशी जो है वो उत्तराखंड के अंदर पाई गई। स्नो लेपर्ड के लिए कंजर्वेशन सेंटर जो है वो भी यहाँ उत्तराखंड के अंदर बनाया जा रहा है। लेकिन अब BRI के द्वारा यानी कि बॉर्डर एंड रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है, जो आपका मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आता है, इनके द्वारा एक यहाँ पर ब्रिज कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, एक ब्रिज बनाया जा रहा है। कहाँ पर? पिथौरागढ़ नाम का जो जिला है वहां पर। ये जो ब्रिज बनाया जा रहा है ये कितनी ज्यादा ऊंचाई पर है, तो 180 फीट की ऊंचाई पर आपको ये देखने को मिल रहा है। अच्छा, क्यों बना रहा है? हुआ ये था कि ये जो ब्रिज था ये पहले से था, कुछ नया कंस्ट्रक्शन नहीं है, बट जब बहुत ज़्यादा अभी बाढ़ वगैरह आ गई थी, क्योंकि आप भी जानते हैं मानसून वगैरह चल रहा है, तो जब यहाँ पे बहुत ज़्यादा बाढ़ आ गई तो उस टाइम पे क्या किया, ये जो था पूरी तरीके से टूटना शुरू हो गया। तो यहाँ पे इसको रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, कहाँ पर? उत्तराखंड के अंदर। अच्छा, और क्या न्यूज़ है, जब हम यहाँ पे दिल्ली की बात कर ही रहे हैं तो ये भी देख लो, प्लाज्मा बैंक सबसे पहले बनाया गया। डीआरडीओ के द्वारा बारह दिनों के अंदर यहाँ पे एक हॉस्पिटल बनाया गया जिसका नाम पटेल जी के नाम पे रखा गया। यहाँ के सीएम कौन हो जाएंगे? केजरीवाल जी। लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन होंगे? अनिल बैजल जी यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर रहेंगे। अब देखो दूसरा ऑप्शन लिखा हुआ था आसाम, है ना। आसाम में देखो क्या होने जा रहा है। आसाम में बोला गया है कि जितनी भी ऐसी गर्ल्स हैं, यानी कि जितनी भी ऐसी बेटियां हैं जो क्लास ट्वेल्थ में फर्स्ट डिवीजन से पास होंगी, उसको आसाम की सरकार जो है वो स्कूटीज प्रोवाइड करने वाली। अब सब बोलेंगे मैम मुझे तो आसाम जाना है, क्यों बोलोगे ना? तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो स्कीम है ये कहाँ पे शुरू हुई है, ये आसाम के अंदर शुरू करी गई। आसाम के अंदर धनवंतरी नाम की जो योजना है इसकी कल शुरुआत हुई और कल कल दो बजे जो मैंने आपको स्टैटिक पढ़ाया था उसमें मैंने आपके साथ आसाम को ही डिस्कस किया था, तो प्लीज़ उस सेशन को नहीं देखा है तो अब कुछ नहीं हो सकता, अब तो आज वाला ही मिलेगा। तो आज वाली क्लास का टाइम दो बजे है, उसे मिस उसे मिस मत कर दीजिएगा, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और, ये जो इनिशिएटिव लिया गया है ये कौन से प्रोग्राम के अंदर लिया गया है? तो प्रज्ञान भारती, हो सकता है आपसे एग्जाम में पूछा जाए प्रज्ञान भारती नाम का जो ये कैंपेन है या फिर जो प्रोग्राम है ये कहाँ पे लॉन्च किया गया, तो आंसर क्या हो जाएगा? आसाम। आसाम की कैपिटल क्या हो जाएगी? दिसपुर। यहाँ की सबसे फेमस जो जगह है that is Guwahati. क्यों फेमस मैंने बोला? क्योंकि यहाँ पर थर्ड खेलो इंडिया गेम्स का आयोजन किया गया और जो चौथे वाले खेलो इंडिया गेम्स होंगे इनका आयोजन हरियाणा के अंदर किया जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगला देखो एमपी, भाई अब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम तो एमपी से परेशान हो चुके हैं, लेकिन क्या करें, एमपी के बारे में पढ़ना पड़ेगा, इतना सारा स्कीम कौन लेके आता है यार। चलो अच्छा देखो एमपी फिलहाल तो एमपी में क्या बोला गया जरा वो बताते हैं। एमपी के जो सीएम हैं शिवराज चौहान जी, इन्होंने बोला है कि अब एमपी के अंदर उन्हीं लोगों को जॉब प्रोवाइड करी जाएगी जिनके पास वहां का डोमिसाइल सर्टिफिकेट होगा। पहली चीज तो ये, ऐसा काम करने वाला ये पहला राज्य नहीं है, ऐसा काम करने वाला अगर आप देखोगे तो और भी स्टेट्स हैं जैसे कि महाराष्ट्र, जैसे कि हरियाणा, लेकिन एमपी ने तो पूरा पूरा ही कह दिया है कि जितनी भी जॉब्स होंगी, जितनी भी सरकारी यहाँ पे वैकेंसीज आएंगी, सारी की सारी उन्हीं को मिलेंगी जो एमपी के रहने वाले हैं। तो भैया बाहर वाले कहाँ जाएंगे? ये तो मतलब एक तरीके से आप देखें तो पूरी तरीके से गलती हो जाता ना, आप ऐसा थोड़ी ना कर सकते हैं, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक आर्टिकल लिखा है, आर्टिकल नंबर 16, वो तो आपको पूरा पूरा राइट देता है, तो आप कैसे ऐसे कर सकते हैं? तो दिस इज अ पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है कि ऐसा अभी बोला गया है, हुआ नहीं है, ऐसा अभी बोला गया है, अगर हो जाएगा तो हम लोग इसको पढ़ लेंगे, ठीक है। अच्छा, और देखो एमपी में क्या है, I am from MP. चलिए और देखो एमपी में क्या है, एक संकल्प बुजुर्गों के नाम, ये कैंपेन अभी हाल ही में शुरू किया गया है एमपी सरकार के द्वारा, जिसमें क्या होगा, जितने भी सीनियर सिटीजन्स हैं उनको कोरोना से बचाने का पूरी तरीके से प्रयास किया जाएगा। जिस तरीके से मैंने आपको पंचवटी योजना बताई थी हिमाचल प्रदेश के अंदर, जिसमें सौ से ज़्यादा पार्कों का गठन किया जाएगा, बस उसी तरीके से ये एक योजना है जो यहाँ पर शुरू करी गई है, ठीक है। आ, प्रताप करेक्ट। दूसरा देखो यहाँ पर समिष्ठा कुंभ। अब जो कुंभ मेला होता है ना उज्जैन के अंदर, उसको यहाँ पे समिष्ठा के नाम से जाना जाता है। एक मास्क अनेक जिंदगी कैंपेन एमपी के अंदर। महाकाल टेम्पल जो है, अभी यहाँ पे जो पूजा अर्चना थी उसके ऊपर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया गया था, क्योंकि ये अभी कोविड के चलते इसको रोका गया था। अगला, इजराइल की यहाँ पे जो गन्स वगैरह हैं उसको भी मैन्युफैक्चर किया जाएगा एमपी के अंदर, जिसका नाम है एराड एंड कैमल। और दूसरा था रोको टोको अभियान, ये भी एमपी के अंदर शुरू किया गया। अब आपके लिए एक लिस्ट, बड़ा परेशान थे तुम लोग, और ये लिस्ट यहाँ पर क्या है, चलो लिस्ट देख लेते हैं क्या है। भैया जितने नाम चेंज हुए हैं सारे के सारे प्रोवाइड करा दिए, इसको एक बार से पढ़ लेना, स्क्रीनशॉट मार लेना, अच्छे से रट्टा मार लेना, चाहे एसएससी वाले हो, चाहे बैंकिंग वाले हो, चाहे रेलवे वाले हो, अब तो पढ़ना पड़ेगा, अब ना बच सकते हो, ठीक है। तो इसको आप याद कर लीजिएगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू पे आइए। चलिए क्वेश्चन नंबर टू क्या पूछ रहा है, सवाल में कहा जा रहा है कि आपको कंट्री का नाम बताना है, देश का नाम बताना है जहां के प्रेसिडेंट ने अभी हाल ही में अपना इस्तीफा दिया है। प्रेसिडेंट का नाम क्या है, इब्राहिम बोकाकारा कीटा। एक तो खतरनाक सा नाम है, लेकिन चलो याद तो करना पड़ेगा। इसका आंसर बनेगा माली। देखो यहाँ पे कहानी क्या हो गई, लेकिन पहले देखो लिखा है नाइजीरिया, इसकी कैपिटल क्या हो जाएगी, अबूजा। दूसरा लिखा है इरिट्रिया, इसकी कैपिटल क्या हो जाएगी, अस्मारा। फिर लिखा हुआ है सूडान, इसकी कैपिटल क्या हो जाएगी, खार्तूम। और यमन की कैपिटल क्या हो जाएगी, सना। मैंने आपको सबकी कैपिटल बता दी। अब कहानी क्या हुई वो जरा सुनिएगा। देखो यहाँ पे अगर आप देखें तो कहानी क्या थी, जरा ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर एक कहानी हो गई। माली नाम की जो कंट्री है वो आपको अफ्रीका के अंदर मिलती है। यहाँ पे क्या हुआ, कूप हो गया। अब आप कहेंगे मैम कूप क्या होता है? कूप का मतलब ये होता है कि जब वहाँ की मिलिट्री जो है, वहाँ के जो फोर्सेस हैं, अगर वो सरकार के खिलाफ खड़े हो जाते हैं और सरकार से कहते हैं कि आप यहाँ पे अपना इस्तीफा दे दीजिए, <clears throat> या फिर अगर ऐसा होता है कि सरकार को यहाँ पे पूरी तरीके से गिरा दिया जाता है, तो उसे हम कूप का नाम देते हैं, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं, कूप का नाम देते हैं। ये कूप अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान के अंदर तो बड़ा कॉमन है, लेकिन अभी हाल ही में ये माली के अंदर देखने को मिला। और ये जो भाई साहब हैं, इन्होंने जो अपना इस्तीफा दिया ना, वो गन पॉइंट पे दिया। मतलब समझ सकते हो, मिलिट्री वालों ने इनके सर के ऊपर बंदूक रख दी थी कि भैया अब अगर तुम इस्तीफा ना दिए तो तुम्हारे लिए अच्छा ना होगा। ऐसी वाली सिचुएशन इनके लिए आ गई। अच्छा, ऐसी सिचुएशन आई क्यों, हुआ क्या, देखो हुआ ये था कि पिछले सात सालों से अगर देखा जाए तो ये रूल कर रहे थे, रूल किए जा रहे थे, किए जा रहे थे, किए जा रहे थे। इनको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था कि इनके देश के अंदर हो क्या रहा था। इनके देश के इकोनॉमी खराब होती जा रही थी। आप भी जानते हैं अफ्रीका के जो कंट्रीज हैं उनकी हालत क्या होती है, तो वहाँ पे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। दूसरी चीज़, वहाँ पे इंसर्जेंसी जो है वो बढ़ रही थी। इंसर्जेंसी का मतलब है कि जो टेररिस्ट वगैरह थे वो बहुत ज़्यादा माली के अंदर बढ़ते चले जा रहे थे। फिर तीसरी चीज़ क्या हुई, जब यहाँ पे इनकी मिलिट्री ने इनको बताया कि ऐसा ऐसा हो रहा है, आप कुछ एक्शन लीजिए, तो भाई साहब सुन ही नहीं रहे थे। तो इन भाई साहब के इस्तीफे के साथ में यहाँ के जो पीएम हैं उन्होंने भी अपना इस्तीफा दिया है, क्योंकि भैया ये इनसे ज़बरदस्ती कराया गया है। क्या हुआ है, ज़बरदस्ती कराया गया है। अब माली की जब बात आई है तो आप देख सकते हैं इसकी कैपिटल क्या हो जाएगी, बकामो। अब देखो यहाँ पर कुछ ऐसा सा सीन आपको देखने को मिल रहा है, एक बार से देख लो यहाँ पर कुछ इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहा था। और इसी प्रोटेस्ट को देखते हुए यहाँ पे मिलिट्री ने ये डिसीजन लिया है कि अगर यहाँ पर आप चाहते हैं कि डेमोक्रेसी जो है वो बनी रहे तो ज़रूरी था कि कुछ इस तरीके से जो काम है वो किया जाए। आप देख सकते हैं जो मिलिट्री वाले हैं वो इनके घर के बाहर पहुँच गए और वहाँ पे इन्होंने धरना प्रदर्शन किया और उसके बाद सीधे से, ठीक है, ये भाई साहब आए बेचारे, फिर क्या होगा, कुछ ना होगा। भाई साहब आए नेशनल टेलीविजन पे और बोले कि अब मैं जा रहा हूँ, अब मैं इस्तीफा अपना दे रहा हूँ, और बस इन्होंने अपना इस्तीफा जो है वो दे दिया। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, एग्जाम पॉइंट से आपसे ये जो सवाल है ये पूछा जा सकता है। <laughs> तो दिस इज अ थिंग। अब एक बार से माली देख लेते हैं। ये देखिए, ये जो आपको जगह नजर आ रही है दिस इज माली। इसके इधर की तरफ देखोगे तो मॉरिटानिया हो जाएगा, इधर अल्जीरिया, यहाँ पे नाइगर और यहाँ पे बुर्किना फासो। नीचे की तरफ देखोगे तो आपको आइवरी कोस्ट और इधर की तरफ गिनी मिलेगा और यहाँ पर सेनेगल है। ये कुछ कंट्रीज हैं जो आपको माली के आसपास देखने को मिलती हैं। देखो यार, वो तो बात की बात है। आ, सुनीता, बिल्कुल उतनी देर से बेटा मैं यही तो बता रही हूँ कि अब आपको भी पढ़ना पड़ेगा, अब आप इससे बच नहीं सकते हैं। दिस इज नाउ कॉमन, अब सबके लिए बराबर हो गया, अब तो आपको भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, अगला सवाल देखो, कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने अभी हाल ही में अगर देखा जाए तो इंडिया के साथ में एक टाई अप किया है और इंडिया ने उनको प्रॉमिस किया है कि कोविड की जैसे ही वैक्सीन बनकर आ जाएगी हम सबसे पहले आपको उस वैक्सीन को प्रोवाइड करेंगे। आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर बनेगा बांग्लादेश। अब देखो यूएई की अगर हम बात करें तो मैंने आपको कल ही बताया था थर्टींथ एडिशन जो है इंडिया और यूएई का उसका आयोजन किया गया और जो फोर्टीन्थ वाली एडिशन है किसकी, इंडिया और यूएई की समिट की, इसका आयोजन अबू धाबी के अंदर किया जाएगा। नेपाल के बारे में अभी हम कोई बात नहीं करेंगे क्योंकि सेशन के लास्ट में मैंने नेपाल ही रखा है आज कंट्री के में, ठीक है। अच्छा, दूसरा देखो, कल मैंने आपके साथ भूटान को डिस्कस किया था। मालदीव के पार्ट पे क्या ही बात करी जाए, कैपिटल हो जाएगी माली, करेंसी हो जाएगी मालदीवियन रूपी। यहीं पर अगर आप देखेंगे तो operation Sanjeevani, operation cactus, operation Neer, operation यहाँ पर जो आपका वो था क्या नाम है सागर, जो पूरे के पूरे इंडियन ओशियन के लिए था, उन सारे के सारे ऑपरेशंस को यहाँ पर चलाया गया था। अभी हाल ही में और भी सारे एग्रीमेंट्स हैं जो माली के, जो यहाँ पर मालदीव के साथ में किए गए। बट देखो याद क्या रखना है, इंडिया और नेपाल के बीच में जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम सूर्य किरण होता है। इंडिया मालदीव के बीच में एक्सरसाइज, इसका नाम इक्वेरिन है।
इंडिया बांग्लादेश के बीच में जो एक्सरसाइज होती है इसका नाम संप्रीति है। इंडिया और यूएई के बीच में एज कोई एक्सरसाइज नहीं होती, बट इस बार का जो आईपीएल है उसका आयोजन यहाँ पर होगा और इसको स्पॉन्सर कौन कर रहा है? ड्रीम इलेवन स्पॉन्सर करेगा, जिसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? वही हम लोग के favourite Mahi Mahendra Singh Dhoni is the brand ambassador. ठीक है, अच्छा कैपिटल क्या हो जाएगी यूएई की? Abu Dhabi. करेंसी क्या हो जाएगी? दिरहम हो जाएगी। This is important. Okay चलो अच्छा, अब देखो हुआ क्या। इंडिया के जो फॉरेन सेक्रेटरी थे जिनका नाम क्या है? हर्षवर्धन। भैया नाम याद रखना, इंडिया के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं हर्षवर्धन जी, ये अभी हाल ही में दो दिनों की यात्रा पे बांग्लादेश में गए हुए थे और वहां पे जाके इन्होंने ये अनाउंसमेंट किया है कि अगर हमारे पास जो रशिया ने स्पुतनिक फाइव बनाई है अगर वो मिल जाती है या फिर इंडिया अपनी खुद की वैक्सीन डेवलप कर लेती है तो सबसे पहले जो प्रायोरिटी दी जाएगी वो बांग्लादेश को दी जाएगी। अब आपके दिल में चल रहा होगा यार क्यों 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 ऐसा क्यों मैम? ऐसा इसलिए क्योंकि आप भी जानते हैं कि जो चाइना है वो हर तरीके से हर एक कंट्री को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा है, तो अब इंडिया कहीं ना कहीं तो अपनी सॉफ्ट पावर का इस्तेमाल करेगी ना। तो इंडिया ने क्या किया है? अपनी सॉफ्ट पावर का इस्तेमाल किया है। Exactly Ibrahim accord, Ibrahim accord जो है वो भी इसराइल और यूएई के बीच में साइन किया गया, ये हमने आपको पहले भी बताया, पूरा पूरा डिस्कस कर दिया, ठीक है। चलो अच्छा, अब और देखो क्या है बांग्लादेश के साथ में। देखो <clears throat> बांग्लादेश की एक नेवल शिप जिसका नाम क्या है? संग्राम, ये अभी हाल ही में गोवा के डॉकयार्ड पे आई। अब आपसे पूछा जा सकता है बांग्लादेश नेवल शिप तो लिखकर नहीं आएगा, लेकिन ये पूछा जा सकता है कि संग्राम नाम की एक गाइडेड मिसाइल शील्ड, आप देख सकते हो यहाँ पे जो शिप है ये अभी हाल ही में गोवा के कौन से पोर्ट पे आई थी? मुर्गमू गोवा नाम का जो पोर्ट है गोवा के अंदर, वहां पे ये आई थी। आपसे एग्जाम में सीधा सीधा जो सवाल है वो पूछा जा सकता है कि कौन सी कंट्री की थी। आंसर क्या बनेगा? Bangladesh will be the right answer. ठीक है, अच्छा एक चीज और देख लो, बांग्लादेश की कैपिटल ढाका, करेंसी टका। बांग्लादेश के अंदर अगर आप देखेंगे तो जो ढाका है वहां पर सार्क का गठन किया गया था, गठन किया गया था, हेडक्वार्टर नहीं है, हेडक्वार्टर काठमांडू में है। नेक्स्ट, बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा आपको? बांग्लादेश के अंदर ही मिलेगा। और यहाँ पर एक जगह है जिसका नाम क्या है? कॉक्स बाजार। कॉक्स बाजार नाम की जो जगह है अगर आप देखोगे तो ये बांग्लादेश के बिल्कुल कोस्ट पे आती है और इसको अभी हाल ही में ओपन कर दिया गया है। इंडिया और बांग्लादेश के बीच में एक आइलैंड है जो बहुत ज़्यादा डिस्प्यूटेड है जिसका नाम क्या है? न्यू मोर आइलैंड। और जो रोहिंग्यास ट्राइब हैं, ये जो जनजाति है कहाँ की? म्यांमार की, जो माइग्रेट करके बांग्लादेश में आए थे, उनके लिए बशचर आइलैंड बनाया जा रहा है बांग्लादेश के द्वारा। गाइज ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जहां से सवाल आपसे पूछा ही जा सकता है, ठीक है, मैं अभी बता दूंगी गाइज इसके ऊपर मैं कल एक आठ बजे नहीं, कल देखेंगे, कल किसी टाइम पे हम एक छोटा सा सेशन ले आएंगे जिसमें हम लोग बात कर लेंगे कि अब बैंकिंग वाले जो हैं वो जीएस कैसे प्रिपेयर करेंगे और जो यहाँ पे एसएससी वाले हैं वो कैसे प्रिपेयर करेंगे। कल हम लोग इसके बारे में बात कर लेंगे, तो नॉट टू वरी, परेशान मत हो, ठीक है। अगला सवाल, डेथ वैली। सवाल में आपसे पूछा जा रहा है कि जो डेथ वैली है वो आपको कौन से कॉन्टिनेंट में देखने को मिलती है, कौन से आपको महाद्वीप में इसकी लोकेशन मिलती है। आंसर क्या हो जाएगा? North America. कहाँ पर है ये? कैलिफोर्निया में। अब दिमाग में आया होगा ये कैसा सवाल मैंने बनाया, देखो सवाल जरूरी था। क्या सवाल है जरा हम देखते हैं यहाँ पर। प्रमोद करेक्ट, बहुत बढ़िया।
Ashish Vishal right, Akshay correct, देखो राजपूत राइट। अब देखो यहाँ पे हुआ क्या, कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया नाम की जो जगह है कहाँ पे आपको मिलती है, ये जो यूएसए वाला पूरा एरिया है ना, वहां पर आपको कैलिफोर्निया नाम की जगह मिलती है, वहां पर डेथ वैली है। अभी हुआ क्या कि यहाँ पर वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बताया गया है कि पूरे वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा जो तापमान नापा गया है वो कहाँ का है, डेथ वैली का। और कितना तापमान वहाँ पे नापा गया है तो आप देख सकते हैं 54.4 डिग्री सेल्सियस, बाबर है। दूसरी चीज, ये जो जगह है डेथ वैली, इसके पास में ही आपको एक डेजर्ट, एक मरुस्थल देखने को मिलता है जिसका नाम क्या है, मोजावे डेजर्ट। अब देखो एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, डेथ वैली कहाँ पर है, मोजावे डेजर्ट कहाँ पर है, आप इसका आंसर कर ले जाओगे। दूसरी चीज, अगर आपसे पूछा जाता है कि ये किस तरीके का डेजर्ट है, कोल्ड है या फिर वार्म है, तो ये ध्यान रखिएगा कि ये हॉट डेजर्ट है, यानी कि ये वार्म डेजर्ट है। अगर कोल्ड डेजर्ट पूछा जाएगा तो एटाकामा डेजर्ट मार्क करके आओगे answer. This is very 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 important, ठीक है। अच्छा और देखो ये जो गाइस तुम लोग का आधी क्लास खत्म होने के बाद जो गुड मॉर्निंग आता है ना, इससे लॉस होता है आप लोगों का, पता है आपको ये चीज। अच्छा अब देखो हुआ क्यों, ये क्या इसका रीजन है, तो जरा समझिएगा रीजन क्या है। इसका रीजन है हीट डोम। अब दिमाग में आएगा ये क्या होता है, है ना, समझना इस चीज को। कहानी क्या है इसकी, हम लोग को ये चीज मालूम है कि जो नॉर्थ अमेरिका है वो आपको एक तरफ पैसिफिक ओशियन है, एक तरफ अटलांटिक ओशियन है, सब लोग इसके बारे में जानते हैं। और ये जो बीच का हिस्सा है यहाँ पर आपको यूएसए मिलता है, ऊपर की तरफ कनाडा है, नीचे की तरफ क्या है, मैक्सिको है, ये भी आपको पता है। अब अगर देखा जाए तो ये जो डेथ वैली का टेम्परेचर अचानक से इतना ज़्यादा बढ़ा है, ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, ऐसा पहले भी हो चुका है। 1913 की अगर हम बात करें, उस टाइम पे इस जगह का जो तापमान हुआ था वो 56 डिग्री सेल्सियस नापा गया था, और इसका तब भी जो रीज़न था यही था, और अब भी जो रीज़न है वो भी यही है। अब ये रीज़न है क्या, हीट डोम क्या होता है। देखो हीट डोम क्या होता है, कुछ ज़्यादा यहाँ पे कद्दू में तीर नहीं मारना है, बहुत ही आसान सी चीज़ है। देखिए क्या होता है, जब भी किसी भी जगह का टेम्परेचर, तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है और वो जो तापमान है वो एक जगह पे आके ट्रैप हो जाता है, एक जगह पे आके अगर वो रुक जाता है तो उस जगह को हम हीट डोम कहते हैं। डोम का मतलब क्या हो गया कि एक तरीके से ऐसे करके गुफा जैसा एक जो स्ट्रक्चर होता है वो बन जाता है। लेकिन ये जो गुफा जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है ये क्या है, हीट है, टेम्परेचर है जो कि बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अच्छा अब ये होता कैसे, देखो होता कैसे। जब भी स्ट्रॉन्ग और हाई प्रेशर की जब विंड चल रही होती हैं, जब भी स्ट्रॉन्ग और हाई प्रेशर की विंड चल रही होती हैं, या फिर स्ट्रॉन्ग या हाई प्रेशर की जो करंट चल रही होती हैं, कहाँ पर, पैसिफिक ओशियन की तरफ पे, जब ये धीरे धीरे करके और भी ज़्यादा हीटअप होती जाती हैं और हीटअप होती चली जाती हैं, तो आप देखेंगे इस पूरी जगह का, ये जो पैसिफिक ओशियन की लोकेशन है, यहाँ का जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। टेम्परेचर बढ़ने की वजह से यहाँ पर ये होता है कि एक पूरा का पूरा क्लस्टर बन जाता है किस चीज़ का, गर्म हवाओं का। ये जो गर्म हवाओं का क्लस्टर बनता है इसी को हम क्या कहते हैं, हीट डोम कहते हैं। या आप ये कह लो कि जो हीट वेव्स होती हैं ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। अब हीट वेव्स क्या होती हैं, सपोज करो कोई एक ऐसी जगह है जहां का तापमान 40 डिग्री है, ठीक है, 40 डिग्री टेम्परेचर है, बट अगर उस जगह का तापमान अचानक से 6 से 7 डिग्री या फिर 5 से 6 डिग्री तक बढ़ जाता है तो उसे हम हीट वेव्स बोलते हैं। हमारे पूरे वर्ल्ड में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो डेथ होती है वो हीट वेव के कारण ही होती है, ठीक है। तो हीट डोम की वजह से आपको यहाँ का जो टेम्परेचर है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये एक पॉइंट है, बस याद रख लेना क्योंकि एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। चलो अच्छा आगे बढ़ो, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आपको बताना है India will be building a new road to which region. आपको बताना है कि भारत जो है वो इनमें से कौन सी ऐसी जगह है जहां पर अपना एक नया जो सड़क है पूरा का पूरा रोड बनाने जा रहा है। आंसर हो जाएगा यहाँ पे लद्दाख वाला रीजन। क्या है यहाँ पे जरा जानते हैं। देखो इंडिया जो है वो भी क्या कर रहा है, मनाली से लेह के बीच में जो रास्ता है, जब यहाँ पे सर्दियाँ आती हैं, जब विंटर्स आती हैं, तो ये जो रास्ता होता है ब्लॉक हो जाता है। मैंने आपको बताया था रोहतांग टनल के बारे में, जिसका दूसरा नाम क्या हो गया है, अटल टनल हो गया है। इसको इनोग्रेट किया जाएगा सितंबर में, ये चीज मैंने आपको बता दी थी, ठीक है बेटा। अब हम बता देंगे, क्यों परेशान हो कि इंग्लिश पढ़नी पड़ेगी क्या मैम, ये पढ़ना पड़ेगा, हम सब बता देंगे, परेशान मत हो यार, परेशान मत हो बिल्कुल, I will tell you, ठीक है। कल एक अलग से सेशन ले लेंगे, जितनी क्वेरीज होंगी हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे, अभी तो पढ़ लो कम से कम। अच्छा अब देखो हुआ क्या, मनाली से लेह के बीच में आपको रास्ते तो बहुत सारे मिलते हैं, लेकिन अब एक नया रास्ता बनाया जाएगा जिससे क्या होगा, मिलिट्री तक जितने भी सामान पहुंचने होते हैं वो सारे के सारे टाइमली उनके पास पहुंच जाए, किसी भी तरीके का डिले ना हो। अभी अगर आप देखोगे तो मनाली से लेह के बीच में आपको एक जोजिला दर्रा भी मिलता है, जो क्या करता है वो डायरेक्टली जाता है कहाँ तक, द्रास कारगिल वाले एरिया तक जाता है। कहाँ से होते हुए, तो लेह से होते हुए, ठीक है। चलो एक बात ये समझ में आई, लेकिन आप ये मत भूल जाना कि रोहतांग पास जो है या फिर रोहतांग टनल जो है इसका नाम अटल टनल किया गया है और अब एक नया रास्ता कंस्ट्रक्ट किया जाएगा यहाँ से होते हुए। अगर हम लद्दाख की बात करें तो इसकी आपको दो डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलती हैं, लेह और कारगिल। इन दोनों को स्मार्ट सिटी के रूप में डेवलप किया जाएगा भारत सरकार के द्वारा। राइट, बिल्कुल सही है यहाँ पे। अरे भैया लड़ बाद में लियो, जरा पढ़ लो पहले, भी पढ़ने की जरूरत है, ठीक है, पढ़ लो पहले यहाँ पे। हिमांशु प्लीज कॉन्सेंट्रेट, कॉन्सेंट्रेट कर लो बेटा। अच्छा, वरना देखो जिंगपिंग है क्लास में, अभी वो नाराज हो जाएंगे तो फिर समझ लेना एक नया वायरस फिर वो लेकर आएंगे, आप समझ ही सकते हैं आगे की कहानी। तो दिस इज अ पॉइंट जो आपको यहाँ पे याद रखना है कि लद्दाख वाला जो एरिया वहां पे डेवलपमेंट किया जाएगा। अच्छा, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, उपराज्यपाल कौन है, ये हो जाएंगे आर के माथुर जी। और यहाँ की जो पुलिस है अभी हाल ही में उनके लिए एक नया लोगो लॉन्च किया गया था, और उस लोगो में अगर आपसे पूछा जाता है कि किस चीज़ की इमेज बनी है तो स्नो लेपर्ड की जो पिक्चर है वो आपको उसके अंदर देखने को मिलेगी। देखो दौलत बेग ओल्डी ये काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई पर है। तो मैंने अभी आपको कुछ दिन पहले बताया था कि ये वो जगह है जहां पर अभी चाइना ने बड़ा हड़कंप मचा के रखा हुआ था। तो इसी एरिया को इंडिया क्या कर रहा है, अभी और भी ज़्यादा डेवलप कर रहा है। ये जो आपको इस तरीके का एरिया नजर आ रहा है, ये वाला एरिया जो रेड वाला दिख रहा है ना, दिस इज अशकाई चिन। यहाँ पे एक जगह है जो ऐसी ये लाइन बनी हुई है ना, ये क्या है आपकी LAC, line of actual control, और इसी के किनारे पर आपको क्या मिलता है, दौलत बेग ओल्डी की लोकेशन देखने को मिलती है। ये जो दौलत बेग ओल्डी है, चाइना हमेशा से कोशिश करता आ रहा है कि इस पूरी जगह पर किसी भी तरीके से हम कब्जा कर लें, बट ऐसा थोड़ी ना हम अपनी जगह आपको दे देंगे, बड़े कुछ भी बात करते हो क्या। तो यहाँ आप देख सकते हो कि ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क जो है वो स्टार्ट हो गया, ठीक है। अगला देखो, दीक्षक पोर्टल। सवाल में पूछा जा रहा है कि जो दीक्षक पोर्टल है ये अभी हाल ही में किसके साथ में मिलकर लॉन्च किया गया या फिर यहाँ पे कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूट है जिसने इसको लॉन्च किया है। आंसर करके बताओ इसका आंसर क्या बनेगा, फटाक से आंसर करो। देखो आईआईटी मद्रास तो मैंने आपको बताया था सबसे ज्यादा इनोवेटिव जो आईआईटी बनी है वो कौन सी है, आईआईटी मद्रास। इसकी जो रैंकिंग है वो वेंकैया नायडू जी के द्वारा लॉन्च करी गई थी। बॉम्बे के लिए मैंने आपको बताया हुआ था जो क्यूएस रैंकिंग आई थी उसमें इंडिया की तरफ से सबसे अच्छा परफॉर्म करी है वो कौन सी है, आईआईटी बॉम्बे है। इंडिया की सबसे पहली जो आईआईटी है वो कौन सी है, आईआईटी खड़गपुर है, और इसका आंसर भी क्या होगा, सेम आईआईटी खड़गपुर, ठीक है। अब देखो क्या है, आईआईटी खड़गपुर के द्वारा यहाँ पे ई क्लासरूम सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है जिसका नाम रखा गया है दीक्षक। देखो क्या होता है आजकल, जैसे कि आप लोग अनअकैडमी ऐप पे भी आते हो, है ना, तो कई बार आप लोग बोलते हो ना मैम फोन जो है वो हीटअप कर रहा है। तो होता क्या है कि कुछ ऐसे ऐप्स होते हैं या फिर कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनको बहुत ही हाई स्पीड नेटवर्क चाहिए होता है, बट दीक्षक नाम का ये जो पोर्टल, ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया गया है आईआईटी खड़गपुर के द्वारा, ये बहुत ही आसानी से काम करेगा। ये ना तो आपका ज़्यादा डेटा खाएगा और ना ही यहाँ पे आपको कोई समस्या आने वाली। अच्छा, ये किसके लिए लॉन्च किया है, तो जितने भी टीचर्स हैं या फिर जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको यहाँ पे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए इसको लॉन्च किया गया है, ये याद रखिएगा। अब इसमें क्या होगा, जितने भी टीचर्स पढ़ाते हैं वो जितना भी मटेरियल होगा, जो बच्चों को मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है ना, वो सारा भी अपलोड कर पाएंगे। साथ में अगर बच्चों को यहाँ पे कोई समस्या भी होगी तो वो बच्चे क्या कर सकते हैं, अपनी क्वेरी भी वहाँ पे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो कोई डेटा अगर यहाँ पे टीचर शेयर करना चाहता है तो वो डेटा भी शेयर कर पाएगा। और जो होता है ना स्कूल में अटेंडेंस रजिस्टर, उसी तरीके का यहाँ पर आपको एक अटेंडेंस रजिस्टर भी देखने को मिलेगा जो यहाँ पे मेंटेन किया जाएगा, यहाँ किसके द्वारा, टीचर के द्वारा, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो आपका एक तरीके का नया ई क्लासरूम पोर्टल आया है ये आपके कंप्यूटर पे भी चलेगा और आपके फ़ोन पे भी चलेगा, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना, किसने लॉन्च किया है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है।
गुड मॉर्निंग आया है, गजब। वेस्ट बंगाल में बहुत बारिश हो रही है, अरे यार सब जगह बारिश हो रही है। अगला सवाल, फिनो पेमेंट बैंक आपसे पूछा जा रहा है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई के अंदर आपको इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। इंपॉर्टेंट क्यों है जरा जानते हैं। देखिए <coughs> न्यूज क्या है, फिनो पेमेंट बैंक के द्वारा द्वारा यहाँ पे लॉन्च किया गया है जन बचत खाता। जन मतलब पीपल, बचत का मतलब सेविंग, खाता का मतलब क्या हो गया अकाउंट। तो अब इसमें क्या होगा, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ये जो अकाउंट खोले जाएंगे ये फिनो पेमेंट बैंक के अंदर खोले जाएंगे और इसमें आधार कार्ड आपके पास होना मैंडेटरी है। दूसरी चीज़, ये नियो बैंकिंग को एक्सपीरियंस करता है। नियो बैंकिंग का बेटा एसएससी वालों ध्यान से पढ़ लेना, पढ़ना पड़ेगा आप। नियो बैंकिंग का मतलब होता है कि इनकी कोई ब्रांच नहीं होगी, ठीक है, इनकी कोई भी ब्रांच नहीं होगी, ये सारा का सारा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे काम करेगा। चलो ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई के अंदर। इसके चेयरपर्सन कौन है? महेंद्र कुमार जी हैं। अब देखो कहानी क्या है। देखो सबसे पहली चीज, नियो बैंकिंग, इसकी कोई भी ब्रांच नहीं होगी। दूसरी चीज, ये एक तरीके का क्या है, पेमेंट बैंक है। पेमेंट बैंक से ध्यान रखिएगा कि इंडिया में जितने भी पेमेंट बैंक्स हैं, जैसे कि एयरटेल पेमेंट बैंक है, तो ये लोग लोन प्रोवाइड नहीं करते हैं। सबसे बड़ी बात, ये लोग लोन प्रोवाइड आपको नहीं करेंगे, ठीक है। दूसरी चीज यहाँ पर बेटा क्लासेस के बारे में क्लास के एंड में, अभी पहले पढ़ लो, क्लास के एंड में सारी क्लासेस के बारे में बता देंगे, कौन से फ्री है कौन से पेड है, सब बता देंगे, अभी पहले पढ़ लो, ठीक है। पेमेंट बैंक जो होते हैं वो आपको लोन प्रोवाइड नहीं करते। इंडिया का सबसे पहला जो पेमेंट बैंक है वो कौन सा है? एयरटेल पेमेंट बैंक है, ये याद रखिएगा। दूसरा, आपको एक कमेटी का नाम देखने को मिलता है जिसका नाम है नचिकेत मोर कमेटी। ये वो कमेटी थी जिसके कहने पर पेमेंट बैंक्स का गठन किया गया, जिसमें आप बैंक अकाउंट तो खुलवा सकते हो, आप अगर चाहो तो अपनी जितनी भी सेविंग्स है वो सब यहाँ कर सकते हो, बट ये आपको किसी भी तरीके का लोन प्रोवाइड नहीं करती। लोन आपको कौन प्रोवाइड करेगा? बैंक प्रोवाइड करेगा। अच्छा ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ से चौथी चीज क्या है, ये आपके फोन पे जब काम करेगी तो आपके फिंगरप्रिंटिंग और आपकी जो आइरिस है, यानी कि जो आई का कॉन्टैक्ट है, उससे जैसे ही वो कनेक्ट होगा वैसे ही ये ऑन हो जाएगा, वैसे ही ये अनलॉक हो जाएगा। ये काफ़ी एक अच्छा फीचर जो है वो यहाँ पर देखने को मिला है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि जो फिनो पेमेंट बैंक है इनके द्वारा यहाँ पर इसको शुरू किया गया, हेडक्वार्टर कहाँ पर है और बाकी चीज़ें भी मैंने आपको बता दी। अगला सवाल, स्वदेशी micro processor challenge innovate solution जो कि आत्मनिर्भर भारत के लिए लॉन्च किया गया है स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आंसर हो जाएगा रविशंकर प्रसाद जी के द्वारा। देखो गजेंद्र सिंह शेखावत जी जल शक्ति मंत्रालय, आर के सिंह जी कौन है? रिन्यूएबल मिनिस्ट्री जो है उसमें मिनिस्टर ऑफ स्टेट है। नरेंद्र मोदी जी भैया पीएम है, ऑब्वियस सी बात है। और अगर हम अमित शाह जी के बारे में बात करेंगे, एसएससी के लिए मैथ हटा दो यार, क्या बातें कर रहे हो। अमित शाह जी की अगर हम बात करेंगे तो ये आपके पास होम मिनिस्ट्री इनके पास आपको देखने को मिलती है, ठीक है। ये तो चीजें मैंने आपको बता दी। अब पॉइंट क्या है, ये है क्या? ये एक तरीके का इनोवेशन प्रोग्राम शुरू हुआ है। इसमें क्या है, चैलेंज होगा। चैलेंज का मतलब जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, या फिर बाकी भी जितने इंजीनियर्स वगैरह हैं, जितने भी IT employees हैं, उन सबको यहाँ पे चैलेंज दिया जाएगा कि वो एक ऐसा माइक्रो प्रोसेसर बनाएं जो आज के ग्लोबल टाइम में सबसे अच्छी तरीके से काम कर सके उसको हैक भी ना किया जा सके, उसमें कोई प्रॉब्लम भी ना आए, और ऐसा एक प्रोसेसर भारत के अंदर बनाया जाए, क्योंकि हम बात कर रहे हैं आत्मनिर्भर भारत के बारे में। तो ये जो सोल्यूशन मांगा गया है वो इस पर्टिकुलर चीज़ के अंदर मांगा गया है। अच्छा, ये पहली बार ऐसा नहीं हुआ है, इससे पहले अगर आप देखोगे तो आईआईटी मद्रास के द्वारा यहाँ पे ऑलरेडी एक माइक्रो प्रोसेसर जिसका नाम है शक्ति, दूसरा जो माइक्रो प्रोसेसर है उसका नाम क्या है, वेगा। इन दोनों को पहले ही बनाया जा चुका है, लेकिन अभी इसमें और भी ज़्यादा इनोवेशन की मांग जो है वो करी जा रही है। ठीक है, oh my god Bhavya, you are ten years, ten years, oh my god. चलो गुड मॉर्निंग। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये इनोवेशन जो है अभी यहाँ पे करने की बात करी जा रही है। अच्छा, अब आ जाओ वन लाइनर न्यूज़ पे। वन लाइनर न्यूज़ क्या है गाइस, बहुत सारे अवार्ड्स हैं, अवार्ड्स वन लाइन के होंगे, इनको याद करते जाना, पीडीएफ तो मिलेगा ही मिलेगा। देखिए, chief scientist of W H O, W H O के अंदर जो चीफ साइंटिस्ट हैं जिनका नाम क्या है, सौम्या स्वामीनाथन, इनको अभी हाल ही में तमिलनाडु की सरकार के द्वारा तमिलनाडु सीएम स्पेशल अवार्ड से सम्मानित किया गया है, क्योंकि इन्होंने कोविड के चलते बहुत अच्छा काम किया। पहला वन लाइनर, इससे ज्यादा यहाँ पे कुछ भी ना बनने वाला है। बिल्कुल बिल्कुल श्याम, आपको मैथ्स भी उसी लेवल की पढ़नी पड़ेगी, अभी बता देंगे, अभी बता देंगे गाइस। आज शाम को कितने बजे इस टाइम पे आप लोगों का बर्निंग इशू है, जितने भी नॉर्म्स आए हैं इसके अंदर सारे के सारे हम लोग डिस्कस कर लेंगे। wifistudy मेन चैनल पे ये रहेगा, और कल हम आपके लिए एक आधे घंटे का सेशन लेके आएंगे जिसमें हम आपको बता देंगे कि अब आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, उसका टाइम, उसके डिटेल्स टेलीग्राम पे हम शेयर कर देंगे, आप वहां से देख लेना, ठीक है। दूसरा देखो, तेलंगाना के जो सीएम हैं कौन, चंद्रशेखर राव जी, इनके द्वारा एक पोएट हैं जिनका नाम यहाँ पे क्या है, त्रिनागारी रामानुजम, इनको अभी हाल ही में एक अवार्ड से सम्मानित किया गया और अवार्ड का नाम क्या है, दरा राठी अवार्ड। गाइज याद रखना, वन वन लाइन में ये सवाल पूछे जाएंगे। अब इसमें जो प्राइस दिया जाता है वो क्या है, कैश प्राइस दिया जाता है, this is the important point, ठीक है। अच्छा आगे देखो, राइट बिल्कुल सही है, रूरल गर्ल्स के लिए फीनो, राइट। चलो अच्छा अगला देखो भैया, एक और नाम, मैंने क्या बोला, तीन अवार्ड्स हैं, तीनों अवार्ड्स आपके टिप्स पे होने चाहिए। रवि सोलंकी, ये इंडियन ओरिजिन के आप देख सकते हैं यहाँ पे फिजिशियन हैं, जिनको अभी हाल ही में एक अवार्ड से सम्मानित किया गया है, और ये अवार्ड क्या है, प्रेसिडेंट्स स्पेशल अवार्ड। कहाँ पर, यूके की यूनिवर्सिटी जो है वो वहां पर पढ़ाई कर रहे हैं और इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है क्योंकि इन्होंने सर्विस के सेक्टर में काफी अच्छा काम किया है। तीनों अवार्ड्स आपको मालूम होने चाहिए, मैंने तीनों बता दिए। अच्छा चौथा देखो क्या है, मैसूर जू। अभी मैंने दो दिन पहले ही आपसे बात करी थी कि मैसूर से एक पूरा इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाया जाएगा बिदार तक कर्नाटका के अंदर। अब क्या होगा, अफ्रीका से यहाँ पर कुछ चीते लेकर आए जाएंगे, मैसूर के जू में उनको रखा जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ ज़्यादा रट्टा नहीं मारना है, जो रट्टा मारना है वो हम आपको बता देते हैं आपको रट्टा क्या मारना है। देखो सबसे पहली चीज़ तो आपको यहाँ पे रट्टा ये मारना है कि ये जो यहाँ पे चीते लेके आए जा रहे हैं ये आईयूसीएन की कौन से लिस्ट में आते हैं, वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर आते हैं, और इनको इंडिया के अंदर डिस्टिंक्ट, आप कह सकते हो कि एक्सटिंक्ट, एक्सटिंक्ट का मतलब पूरी तरीके से खत्म हो चुके हैं। कल ही मैंने आपको बताया था फ्लाइंग स्क्वायरल की जो स्पीशी पाई गई है सत्तर साल बाद पाई गई और इंडिया में उसको बोला जा रहा था कि वो पूरी खत्म हो चुकी है, तो इंडिया में भी इसको क्या बोला गया कि पूरी तरीके से भारत में से खत्म हो चुके हैं। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि इंडिया में इसको एक्सटिंक्ट घोषित किया जा चुका है। बट आईयूसीएन की लिस्ट में किस में आते हैं? वल्नरेबल के अंदर आते हैं। बट एशियाटिक चीता अगर पूछा जाएगा तो ये ध्यान रखिएगा एशियाटिक चीते जो हैं वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड की कैटेगरी के अंदर आते हैं। तीन कैटेगरीज याद रखना, पहली हो गई एक्सटिंक्ट इंडिया में, दूसरी हो गई आपकी आईयूसीएन में वल्नरेबल, और एशियाटिक चीता अगर पूछा जाएगा तो वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो गई। ठीक है, अच्छा अगला वन लाइनर क्या है? एसबीआई इंश्योरेंस के द्वारा लॉन्च किया गया Shagun gift and insurance policy. शगुन क्या होता है? शादी बारात में जाते हो, जैसे कि देखा ही होगा आप लोगों ने, शादियों में जब जाते हैं तो आप लोग में से कुछ ऐसे होते हैं जो अपने दोस्त यार को भी लेके जाते हैं ताकि वो भी फ्री में खाना वाना खा के आ सकें, जस्ट लाइक थ्री इडियट्स, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शगुन गिफ्ट एक इंश्योरेंस पॉलिसी शुरू करी गई है एसबीआई के द्वारा, जिसमें क्या होगा, जितने भी आपके क्लोज फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, या फिर कोई अगर ऐसा है जो आपके लिए कोई काम करता है, उन सबको आप एज अ गिफ्ट ये इंश्योरेंस प्रोवाइड कर सकते हो। बट कंडीशन अप्लाइड है कि एज ग्रुप इतना होना चाहिए और policy can be availed up to one year, मतलब इसकी जो ड्यूरेशन होनी चाहिए एक साल की होनी चाहिए। अब यहाँ पे एसबीआई आया, हेडक्वार्टर क्या होगा? मुंबई। एसएससी वालों, रेलवे वालों छोड़ मत देना भैया, पढ़ना पड़ेगा, पता चला सोचो छोड़ो ना क्या करना है। तो this is important point जो आपको याद रखना है। ठीक है, स्टेट में मैंने कहा था एक स्टेट दो दिन, और इसके बाद हम आएंगे किस पे, इसके बाद आएंगे हम लोग कंट्री पे। ओके शालू, आईयूसीएन का मतलब होता है इंटरनेशनल लेवल पर एक ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है जिसका हेडक्वार्टर आपको ग्लैंड में मिलता है। ग्लैंड नाम की जो जगह है वो स्विट्जरलैंड के अंदर है। ये आपकी रेड डेटा बुक को जारी करती है। पूरे वर्ल्ड में जितनी भी प्रजातियां पाई जाती हैं उनके लिए अलग अलग कैटेगरी बनाती है, जैसे कि वल्नरेबल मतलब उसकी जो स्पीशी है वो अभी चल रही है, है। एक होती है आपकी इंडेंजर्ड मतलब स्पीशी जो है वो खत्म हो चुकी है। एक होती है थ्रेटेंड मतलब वो धीरे धीरे होके खत्म हो रही है। तो ये जो पूरी लिस्ट जारी होती है ना, कंजर्वेशन के लिए जो लिस्ट जारी होती है वो आईयूसीएन के द्वारा जारी करी जाती है। ठीक है, हेडक्वार्टर ये क्या नाम है, हेडक्वार्टर ग्लैंड्स में स्विट्जरलैंड में बता दिया। कैपिटल इसकी मुंबई हो गई। डिस्ट्रिक्ट 36 बनाया कब गया? 1960 में। नर्मदा गोदावरी कृष्णा रिवर हो जाएंगी। लावनी तमाशा डांस फॉर्म है। जीआई टैग नागपुर ऑरेंज को। स्टेट एनिमल क्या है? Giant squirrel. गाइस भूलना मत, दोपहर में दो बजे लाइव क्लास मिलेगा, याद रखना लाइव ही क्लास होगा। और ये भी याद रखिएगा कि इसमें पीडीएफ ना है तो इस क्लास को लाइव अटेंड करना मत भूलना। क्लास का लिंक आपको एक बजे टेलीग्राम पे मिल जाता है। ठीक है, अगला देखो यहाँ पे ये हो गई आपकी हेरिटेज साइट। नेशनल पार्क कौन सा याद रखना है? तडोबा नेशनल पार्क याद रखना है और आपको सह्याद्री टाइगर रिजर्व याद रखना है। ठीक है, अगला लोकसभा सीट कितनी है? 48। राज्यसभा सीट कितनी है? 19 है। मुंबई जो है वो सेल्सिट नाम के आइलैंड के ऊपर लोकेटेड है। कोयना डैम मिलेगा, जयकावाड़ी डैम और उज्जैनी डैम। अब एक चीज जरा ध्यान से सुन लो, आज जो वो पॉलिसी आई है सीईटी वाली, इसमें क्या क्या पढ़ना है, इसके लिए कल हम आपके लिए एक सेशन लेकर आएंगे। मैंने कह दिया कल एक क्लास आएगा तो मतलब आएगा, फिर टेंशन ना लो, ठीक है। कल एक क्लास आएगा। उसके बाद आज शाम को कितने बजे, पौने छः बजे आप लोगों के लिए burning issue wifistudy main channel पे रहेगा। वहां पे हम लोग और क्या क्या नॉर्म्स हैं वो भी पढ़ लेंगे, राइट। अब देखो कंट्री आई नेपाल। चलिए अच्छा, अब देखो नेपाल, नेपाल की अगर हम बात करेंगे तो आप जानते हैं उत्तराखंड के साथ इसका बॉर्डर शेयर होता है और नेपाल की जो सबसे ज़्यादा लंबी बाउंड्री शेयर होती है वो यूपी के साथ में शेयर होती है। नेपाल के इधर की तरफ देखोगे तो ये रहा सिक्किम और यहाँ पे क्या हो जाएगा, भूटान है, ठीक है। मैप में भी आजकल स्पेलिंग गलत लिख के आने लगे, मतलब ये तो गजब ही हो गया है। तो भूटान और नेपाल के बीच में जो आपकी एक बफर स्टेट है वो कौन सी है, सिक्किम है। अब अगर हम बात करें सवालों की, चलो भैया आंसर करना शुरू करो। You are from Maharashtra Akash, okay. चलो चलो चलो, सार्क, राइट, करेक्ट, बहुत बढ़िया। <laughs> मैं अभी बता रही हूँ, अभी बता रही हूँ, परेशान ना हो यार तुम लोग। अरे सौभाग्य, चंदन, बबलू, हिमांशु, शुभम, निशु, अमर, सबको गुड मॉर्निंग है भाई। अजीत, एवरीवन गुड मॉर्निंग। यार मेरी विशेष तुम लोगों के साथ हमेशा है, चाहे लाइफ में किसी भी जगह पर क्यों ना पहुंच जाना, बट मेरी विशेष हमेशा रहेंगी, भले ही तुम लोग भूल जाओ, ठीक है। चलो पहले क्वेश्चन का आंसर करो। प्रेसिडेंट ऑफ नेपाल, फटाक से आंसर करना है। यहाँ पे कौन हो जाएंगी, विद्या देवी भंडारी जी, जिनका सेकेंड टर्म चल रहा है। अगला, नेपाल की नेबरिंग कंट्रीज कौन कौन सी हैं, तो इंडिया और चाइना इसकी नेबरिंग कंट्रीज हो जाएंगी। अगला पूछा जा रहा है नेपाल का कॉमन स्पोर्ट्स कौन सा है जो यहाँ पे सबसे ज्यादा खेला जाता है। स्पोर्ट कौन सा हो जाएगा, फुटबॉल होगा। फुटबॉल के बाद जो दूसरा स्पोर्ट यहाँ पर आता है that is cricket. Next, Lumbini नाम की जो जगह है ये यहाँ पे कौन से धर्म के लिए काफी ज्यादा पूजनीय मानी जाती है, तो आंसर हो जाएगा बुद्धिज्म, बौद्ध धर्म के लिए, ठीक है। अगला, नेशनल एनिमल यहाँ का कौन है, तुम लोग बताओगे या वो भी मैं ही बताऊं, तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे जो काऊ है, यानी कि जो गाय होती है, वो यहाँ का नेशनल एनिमल है, ठीक है। समझ गए हो? अरे नहीं भाई, तन्मय, सुमित, विनायक, नेहा, सबके लिए, Anamika, Pankaj, good morning to all. यार तुम लोग कैसी कैसी बातें करते हो। सबके लिए यहाँ पे मेरे विशेष हैं, जितने भी लोग यहाँ पर हैं जो लाइव आते हैं या बाद में देखते हैं या मुझे सिर्फ जानते हैं, सबके लिए यहाँ पे विशेष होती हैं। तो ये तो था आज का सेशन। ये है आपके लिए होमवर्क का पार्ट जो आपको यहाँ पे करना है, कमेंट सेक्शन में आंसर। अब देखो बेटा, ये बैच ध्यान से सुन लो, आप चाहे एसएससी वाले हो, चाहे रेलवे वाले हो, चाहे बैंकिंग वाले हो, this course becomes must for you people. ये कोर्स आज से ही शुरू होने जा रहा है, आज इंट्रोडक्शन का क्लास है। तो आप में से जितने भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो अब प्लान करना शुरू करेंगे, तो अभी भी आपके पास समय है, आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि आज इंट्रोडक्शन का ही क्लास है। इसमें हम आपको पूरा जीएस जो है वो बेसिक से एडवांस तक पढ़ाएंगे। कहीं ऐसा ना हो कि बैंकिंग प्रिपेयर करते करते आपका स्टेट पीसीएस का एग्जाम निकल जाए। वैसे हम उम्मीद ऐसे ही करेंगे कि ऐसे ही आपके साथ हो। तो यहाँ पे सबसे पहला जो सब्जेक्ट शुरू होने जा रहा है, जिसका आज इंट्रोडक्शन का क्लास है सुबह नौ बजे, आप देख सकते हो यहाँ पर कि इसको ज्वाइन करने के लिए कोड क्या रहेगा, कृति टेन। गाइस बैच शुरू होने जा रहा है, इससे पहले अब आप समझ ही रहे हो ना, डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो क्या होगा, प्राइस बढ़ता है, भूल मत जाना। अगर ऐसा हो जाता है तो दिक्कत हो जाएगी, इसलिए इससे पहले ही ऐसा कुछ हो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। बट हाँ, ध्यान रखिएगा कि आज इसमें इंट्रोडक्शन क्लास है, तो मैक्स टू मैक्स दो से तीन दिन में इसको ज्वाइन कर लेना ताकि आपका कोई भी क्लास मिस ना हो। और हाँ, इसमें पीडीएफ भी मिलती है, आपके जो डाउट होते हैं वो भी रिजॉल्व होते हैं। और जब आप इस बैच को ज्वाइन करोगे जीएस के लिए, तो मेरे साथ आप किसी भी फैकल्टी का क्लास देख पाओगे जो भी एसएससी कैटेगरी में पढ़ाते हैं, चाहे मैथ्स हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे जीएस का कोई दूसरा ही फैकल्टी क्यों ना हो। ठीक है, कोड याद रखना, कोड क्या होगा, कृति टेन कोड रहेगा यहाँ पर। अच्छा, दूसरी बात तो ये हो गई कि भैया आज से बैच शुरू हो रहा है, आज के ये जो क्लासेस हैं, फिर यार अब तो मैं क्या बोलूँ, मेरे को तो समझ नहीं आ रहा क्या क्या पढ़ोगे अब तुम लोग। तो यहाँ आप देख सकते हैं दोपहर में दो बजे और शाम को छः बज के दस मिनट पे आपका क्लास रहेगा। दोनों स्पेशल फ्री क्लासेस हैं, इसको ज्वाइन करना मत भूलिएगा। पीडीएफ कहाँ मिलेगी? पीडीएफ मिलेगी मेरे टेलीग्राम चैनल पे। तो गाइज ये दो स्पेशल क्लासेस रहते हैं, एक दो बजे और एक होता है छह बज के दस मिनट पे। ये है मेरा टेलीग्राम चैनल, इस पे जुड़ जाइए। ये जो पेड बैच आज से इंट्रोडक्शन शुरू होने जा रहा है, इसको फटाक से ज्वाइन कर लो, क्योंकि पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और यहाँ पर आपकी साइंस, ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स हम आपको पढ़ा रहे हैं और इसी के ऊपर आपको लिंक भी मिल जाएगा इस पर्टिकुलर बैच का। ठीक है, यूपीएससी बैच होपफुली आपका कल से स्टार्ट हो जाएगा, तो कल से हम आपको उसके बारे में बताना शुरू कर देंगे। आई होप कि सेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो भैया लाइक और शेयर कर देना, this is your responsibility. Description, ओहो अरिंदा अब तुमको याद आया। हाँ, एच डी एफ सी बैंक के थ्रू यहाँ पर आप ई एम आई में भी पे कर सकते हो, बट एफ जी, एच डी एफ सी जो है उसका क्रेडिट कार्ड के थ्रू होगा और रूपे कार्ड से आप पेमेंट नहीं कर पाओगे, रूपे कार्ड यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। दूसरा, पेटीएम, गूगल पे भी आप यूज़ कर सकते हैं फॉर द पेमेंट प्रोसेस। ठीक है, ऑल कूल, ऑल कूल। चलो अच्छा, तो फिर मिलते हैं तुम लोगों से कितने बजे, अब मुलाकात कहाँ पर होगी हम आपको बता देंगे, बट ये ध्यान रखिएगा बैच अगर अभी भी ज्वाइन करना है तो लिंक हम शेयर कर देते हैं टेलीग्राम पे, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, और हाँ, अब तो सारे ही क्लासेस इंपॉर्टेंट हो गए हैं, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे मैथ्स हो, चाहे इंग्लिश हो, एनीथिंग, सब इंपॉर्टेंट है, सब कुछ पढ़ना पड़ेगा अब तो। चलिए तो मिलते हैं आप लोगों से, till then bye bye and take care.